Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में जो हम class 8 के कंप्यूटर के chapter 3 के क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि है working with tables. तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के सेक्शन ए को, जिसमें कि हैं आपके फिल इन द ब्लैंक्स। तो चलिए इन फिल इन द ब्लैंक्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की। तो इसमें पूछा गया है अ डैश की uniquely identify each record in a table. तो इस क्वेश्चन का सिंपल सा मतलब है कि कौन सी की ऐसी होती है जो कि यूनिकली आइडेंटिफाई करती है सारे रिकॉर्ड्स को टेबल के। तो इसका आंसर हो जाएगा प्राइमरी की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका dash data type is use for descriptive fields. भाई कौन सा डेटा टाइप जो है यूज होता है डिस्क्रिप्टिव फील्ड्स के लिए, मतलब जहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन लिखना हो तो वहाँ पे कौन से डेटा टाइप को आप यूज़ करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा लॉन्ग टेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो इसमें पूछा गया है the dash generates a sequential number whenever a new record is added to a table. भाई कौन सा ऐसा डेटा टाइप है जो क्या करता है सिक्वेंशियल नंबर्स को ऐड करता है जब भी आप न्यू रिकॉर्ड को ऐड करते हैं टेबल में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑटो नंबर। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की। तो इसमें पूछा गया है you can view specific record of the table in data sheet with the help of the dash option. तो किस ऑप्शन का यूज करके जो है आप स्पेसिफिक रिकॉर्ड को टेबल के देख सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका फिल्टर। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की। तो इसमें पूछा गया है dash means to arrange data in ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर। तो जब हम डेटा को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, उस चीज़ को बोला जाता है शॉर्टिंग। तो इसलिए यहाँ पर आ जाएगा शॉर्टिंग। तो ये हो गया इस चैप्टर का सेक्शन है जिसमें कि फिल इन द ब्लैंक्स थे। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गए होंगे। अब बात करते हैं इस चैप्टर के बी सेक्शन की, जिसमें कि ट्रू फॉल्स हैं। तो चलिए इन ट्रू फॉल्स को भी डिस्कस कर लेते हैं। पहले बात करते हैं फर्स्ट वाले ट्रू फॉल्स की। तो इसमें बोला गया है you can set the properties of a field in the design view only. तो यहाँ पे कहने का मतलब यह है कि जो आप प्रॉपर्टीज सेट करते हैं सिर्फ और सिर्फ वो आप जो है किसी भी फील्ड की डिज़ाइन व्यू में सेट कर सकते हैं। तो इसका आंसर ट्रू होगा या फॉल्स होगा, यह हो जाएगा फॉल्स। हम जो है डेटा शीट व्यू में भी प्रॉपर्टीज को सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है the currency data type is use to store currency value. जो करेंसी डेटा टाइप होता है वो करेंसी वैल्यू को स्टोर करने के लिए यूज होता है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाएगा ट्रू। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। इसमें पूछा गया है advance filter is like running a miniature query only on one table. तो इसका मतलब है कि जो एडवांस फिल्टर हम अप्लाई करते हैं वो एक तरीके की क्या होती है, मिनिएचर क्वेरी होती है, जिसको कि हम एक टेबल पर अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका आंसर जो है वो हो जाएगा ट्रू। ये बात बिल्कुल सही है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की। इसमें बोला गया है a table can have only one primary key. एक टेबल में सिर्फ और सिर्फ एक ही प्राइमरी की हो सकती है। तो ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है? तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, एक टेबल में एक ही प्राइमरी की हो सकती है। तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रू। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की। तो इसमें बोला जा रहा है It is not essential to specify data type for a field name. तो इसके कहने का मतलब है कि ये ज़रूरी नहीं है किसी भी फील्ड के लिए डेटा टाइप को स्पेसिफाई करना। तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि आपको जो है हर फील्ड के लिए डेटा टाइप तो स्पेसिफाई करना ही पड़ता है कि उसमें किस टाइप की वैल्यू जो है स्टोर होंगी। तो इस तरीके से ये जो है आपका कंप्लीट हो गया है इस चैप्टर का बी सेक्शन। अब डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के सी सेक्शन को, जिसमें कि एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस हैं। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं। बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। तो इसमें पूछा जा रहा है Shivali has to answer some question based on the following table structure, help her in answering them. तो यहाँ पे जो है इस तरीके से टेबल दे रखी है और इस पे बेस यहाँ पे नीचे क्वेश्चन दे रखे हैं। तो पहला क्वेश्चन है identify the data type of the following field. तो यहाँ पे बोला गया है कि एम्प्लॉय आईडी जो है इस फील्ड का आपको डेटा टाइप बताना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस फील्ड का डेटा टाइप आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पे जो है आ जाएगा आपका शॉर्ट टेक्स्ट डेटा टाइप, क्योंकि यहाँ पे देखिए जो है आपके नंबर भी हैं और अल्फ़ाबेट भी है। तो इस तरीके से इसका डेटा टाइप हो जाएगा शॉर्ट टेक्स्ट। इसके अलावा अगर आप चाहें तो यहाँ पे नंबर भी लिख सकते हैं, लेकिन नंबर जो है मेरे अकॉर्डिंग सही आंसर इसलिए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे देखिए अल्फ़ाबेट भी आ रहा है। नंबर में सिर्फ और सिर्फ नंबर्स ही आते हैं, तो वो जो है आपका गलत हो जाएगा। तो इसीलिए आप यहाँ पे लिखेंगे शॉर्ट टेक्स्ट। शॉर्ट टेक्स्ट हो सकता है या लॉन्ग टेक्स्ट भी हो सकता है, क्योंकि लॉन्ग टेक्स्ट में भी जो आप नंबर और टेक्स्ट दोनों ही स्टोर कर सकते हैं, लेकिन वो डेटा टाइप जो है लॉन्ग डिस्क्रिप्शन के लिए यूज होता है, तो इसलिए यहाँ पे हम लिखेंगे शॉर्ट टेक्स्ट। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये पूछ रहा है डेट ऑफ ज्वाइनिंग का डेटा टाइप क्या होगा, तो इसका डेटा टाइप हो जाएगा आपका डेट टाइम। इसके अलावा बात करें सैलरी की, कि सैलरी का डेटा टाइप क्या होगा, तो इसका हो जाएगा आपका नंबर। जो सैलरी वाला फील्ड है इसका डेटा टाइप नंबर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो यहाँ पे बोला है name the highest paid and lowest paid person, कि कौन सा जो है हाईएस्ट पेड पर्सन है और कौन सा जो है लोएस्ट पेड पर्सन है। तो अगर हम बात करें हाईएस्ट पेड की तो मानसी हो जाएगी और लोएस्ट पेड की अगर हम बात करें तो राजेश हो जाएगा। इसके अलावा जो है यहाँ पे सी क्वेश्चन दे रखा है, तो इसमें बोला है set the maximum number of character to be entered in the field project name. तो देखिए ये जो क्वेश्चन है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। यहाँ पे सेट करने के लिए बोल रहा है मैक्सिमम नंबर ऑफ करेक्टर, तो अगर आप सेट करेंगे तो डेटा टाइप के अकॉर्डिंग सेट करेंगे, जैसे कि, कि कितने जो है करेक्टर वहाँ पे आपको एंटर करवाने हैं। जैसे कि मान लीजिए हम शॉर्ट टेक्स्ट सेलेक्ट करते हैं इस फील्ड के लिए, तो वहाँ पर हो जाएगा 255। और अगर जो है हम इस क्वेश्चन को इस तरीके से लें कि यहाँ पे मैक्सिमम करेक्टर की लेंथ क्या है, कि जो यहाँ पे एंटर किए जा रहे हैं मैक्सिमम करेक्टर उसकी लेंथ क्या है, तो यहाँ पे हो जाएगा 19, क्योंकि यहाँ पे देखिए सबसे जो ज़्यादा लेंथ है वो इस वाले की है। तो इस तरीके से यहाँ पे आप 19 भी लिख सकते हैं या फिर 255 भी लिख सकते हैं, अगर आपका डेटा टाइप जो है शॉर्ट टेक्स्ट है उस केस में। इसके अलावा जो है नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है which field can be become a primary key. यहाँ पे कौन सा फील्ड जो है प्राइमरी की बन सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा एम्प्लॉय आईडी। एम्प्लॉय आईडी पे जो हम क्या करेंगे प्राइमरी की को सेट कर देंगे, क्योंकि एम्प्लॉय आईडी जो है वो सभी की क्या है यूनिक है और सभी की यूनिक भी रहेंगी। जो न्यू एंटर करेंगे वो भी क्या रहेंगी, यूनिक रहेंगी। तो इस तरीके से क्वेश्चन था, मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है Supriya is given an assignment to add new table in existing database, which option should she use to complete the task. भाई सुप्रिया को जो है एक असाइनमेंट दिया गया है एक एग्जिस्टिंग डेटाबेस में न्यू टेबल को ऐड करने के लिए। तो आपको बताना है कि कौन से ऑप्शन को जो है उसे यूज़ करना चाहिए इस काम को करने के लिए। तो आंसर की बात कर लेते हैं। She can use either table और table design button in the table group on the create tab. Create tab पे जो है एक टेबल ग्रुप होता है और उसमें जाके वो जो है दो ऑप्शंस होते हैं, उनमें से कोई सा भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकती है। टेबल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकती है या फिर जो है टेबल डिजाइन वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकती है। तो इससे क्या होगा, जो न्यू टेबल होगी वो उसकी एग्जिस्टिंग डेटाबेस में क्रिएट हो जाएगी। तो इस तरीके से ये जो हमने इस चैप्टर के सी सेक्शन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के डी सेक्शन को, जिसमें कि एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं इनको भी। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, when you create a table in Access, automatically the first field is called dash is added to it. तो ये क्वेश्चन बोल रहा है कि जब भी आप एक न्यू टेबल क्रिएट करते हैं एक्सेस में तो ऑटोमेटिकली जो फर्स्ट फील्ड होता है वो ऐड हो जाता है किस नाम से। तो ऑप्शन है S number, ID, field ID. तो इस तरीके से तीन ऑप्शन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी आईडी। आईडी के नाम से जो है ऑटोमेटिकली फील्ड जो है टेबल में ऐड हो जाता है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। A fields dash determine what type of data you can enter into a field. तो फील्ड की क्या चीज़ जो है वो डिटरमाइन करती है कि आप उसमें किस टाइप का डेटा एंटर कर सकते हैं। तो ऑप्शंस हैं वैल्यू, स्टाइल या फिर डेटा टाइप। तो इसका सिंपल सा आंसर हो जाएगा C, data type. Data type जो है इस चीज़ को डिफाइन करता है कि आप उसमें किस टाइप की वैल्यू एंटर कर पाएंगे। बात करते हैं थर्ड वाले क्वेश्चन की। इसमें बोला गया है the field that is designated as the dash key can neither have duplicate data nor can it be left blank. तो बेसिकली इसका मतलब है किसी डेजिग्नेटेड फील्ड पर ऐसी कौन सी की होती है जो ना ही तो डुप्लीकेट डेटा को एंटर करने देती है और ना ही जो फील्ड होता है उसको ब्लैंक छोड़ने देती है। तो ऑप्शंस हैं स्पेशल, प्राइमरी और सेकेंडरी। तो इसका आंसर हो जाएगा प्राइमरी। बी वाला ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। इसमें बोला गया है what is the maximum number of character that can be use to define a field name. तो फील्ड नेम के लिए मैक्सिमम करेक्टर्स क्या हो सकते हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं 62, 64, 46। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा बी 64। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। इसमें बोला गया है which icon indicates the edit mode in MS Access. तो यहाँ पे जो है ऑप्शंस हैं क्लिप, पेन, पेंसिल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी पेंसिल। पेंसिल जब आपकी आ रही होती है तो उसका मतलब होता है कि जो आपका एक्सेस है वो एडिट मोड में ओपन किया हुआ है। तो इस तरीके से जो है हमने इस चैप्टर के डी सेक्शन को कंप्लीट कर लिया है। अब बात करेंगे इस चैप्टर के ई सेक्शन की, जिसमें कि कुछ क्वेश्चंस हैं और उन क्वेश्चंस के आंसर हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। तो इसमें पूछा गया है define table, list the different elements of a table. तो यहाँ पे टेबल को डिफाइन करना है और उसके एलिमेंट्स को भी आपको लिखना है। तो चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। तो टेबल की अगर हम बात करें तो टेबल क्या है, एक बिल्डिंग ब्लॉक है किसकी, डेटाबेस की। और इनका यूज क्या होता है, इनमें स्टोर किया जाता है डेटा को स्ट्रक्चर्ड मैनर में, मतलब कि रो और कॉलम्स की फॉर्म में डेटा रहता है और अगर हम बात करें डिफरेंट एलिमेंट्स के टेबल की, तो इसमें होता है डेटा, फील्ड्स एंड रिकॉर्ड्स। ये जो है एलिमेंट्स होते हैं टेबल्स के। तो मुझे लग रहा है ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। तो क्वेश्चन नंबर टू में पूछा गया है what are the data types, list the various data types available in Access. तो आपको यहाँ पे बताना है डेटा टाइप्स क्या होते हैं और अलग अलग टाइप के जो डेटा टाइप्स होते हैं उनको भी आपको लिखना है। तो चलिए बात करते हैं इसके आंसर की। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो डेटा टाइप क्या होते हैं, डेटा टाइप जो है वो डिटरमाइन करते हैं कि फील्ड में किस टाइप की वैल्यू जो है एंटर होगी, मतलब किसी भी टेबल के फील्ड में किस टाइप की वैल्यू एंटर होगी, ये चीज़ जो है डेटा टाइप डिटरमाइन करते हैं। और अगर हम बात करें 2019 की, तो इसमें डेटा टाइप कौन-कौन से होते हैं, शॉर्ट टेक्स्ट होता है, लॉन्ग टेक्स्ट होता है, नंबर होता है, डेट एंड टाइम होता है, करेंसी होता है, इसके अलावा ऑटो नंबर है, यस नो है, ओ एल ई है, हाइपर लिंक है, अटैचमेंट है, कैलकुलेटेड है, लुकअप विजार्ड है। ये सारे के सारे डेटा टाइप आपके 2019 एम एस एक्सेस में होते हैं। तो मुझे लग रहा है ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। तो इसमें पूछा गया है what is the utility of filter in a data sheet view. जो फिल्टर यूटिलिटी होती है डेटा शीट व्यू की, उसका क्या काम होता है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो फिल्टर का ऑप्शन होता है वो आपको स्पेसिफिक रिकॉर्ड किसी भी टेबल के डिस्प्ले कराने में हेल्प करता है। और इसके अलावा आप जो है एडवांस फिल्टर का भी यूज़ कर सकते हैं अपनी सर्च को नैरो डाउन करने के लिए। तो एक तरीके से ये क्या है, मिनिचर क्वेरी होती है जो कि आप टेबल पर अप्लाई करते हैं। तो इस तरीके से ये जो हो गया इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। इसमें पूछा गया है write short note on the following. तो किस किस पे लिखने हैं आपको, देखिए लिखना है वैलिडेशन टेक्स्ट पे। तो वैलिडेशन टेक्स्ट की अगर हम बात करें तो वैलिडेशन टेक्स्ट जो है ऐसी प्रॉपर्टी होती है जिसमें कि आप जो है कस्टमाइज एरर दे सकते हैं। अगर कोई भी वैलिडेशन रूल जो है आपका वायलेट होता है तो उस केस में जो है आप वार्निंग को सेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग इस प्रॉपर्टी का यूज़ करके। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आपको लिखना है शॉर्ट नोट कैप्शन प्रॉपर्टी पे, और ये जो प्रॉपर्टी है ये आपको हेल्प करती है लेवल को डिफाइन करने में। मतलब जो भी फील्ड के लेवल है उनको आप इस प्रॉपर्टी की हेल्प से एडजस्ट कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग जो है आप दे सकते हैं। तो इसमें जो कैप्शन होगा वो आपका 2046 करेक्टर का हो सकता है। इसके अलावा आपको शॉर्ट नोट लिखना था एडवांस फिल्टर पे, तो इसको ऑलरेडी मैं बता ही चुका हूँ। इसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, नैरो डाउन कर सकते हैं अपनी सर्च को, और ये जो है एक तरीके की मिनिचर क्वेरी होती है जिसको कि आप टेबल पर अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का आपको आंसर लिखना था। मुझे लग रहा है आप लोगों को क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। तो स्टूडेंट इसी के साथ जो है इस चैप्टर के हमने सारे क्वेश्चन आंसर डिस्कस कर लिए हैं। जो भी क्वेश्चन इस चैप्टर में थे वो सारे मैंने आपको करा दिए हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। अब नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे हम अगले चैप्टर को। तो स्टूडेंट आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.